रीवा के पापा स्वानंद लड़ेंगे ईशान और सवी का डाइवोर्स केस और यहीं पर आएगा सीरियल गुम है किसी के प्यार में में ज़बरदस्त ट्रैक। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहाँ रीवा इस वक्त काफ़ी ज़्यादा खुश और एक्साइटेड है क्योंकि फाइनली उसे उसका ईशान फिर से मिलने वाला है और एक महीने के बाद उसकी और ईशान की फिर से शादी होने वाली है। तो वहीं दूसरी तरफ़ सभी को जब ये बात पता चलती है कि उसके ईशान सर रीवा मैम से एंगेजमेंट करने वाले हैं और बहुत जल्द उनकी शादी भी होने वाली है तो इस बड़ी खबर से सभी पूरी तरह से टूट के बिखर जाती है और अकेले में फूट फूट के रोते हैं क्योंकि उसका दिल ईशान से बेइंतहा प्यार करता है, लेकिन सभी अपने ये इस गम को किसी के सामने ज़ाहिर नहीं करती है। वेल अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहाँ रीवा अपनी इस खुशी में इतनी ज़्यादा अंधी हो जाती है कि वो जानबूझ के सभी को नीचा दिखाने के लिए ईशान के साथ सभी के घर हरनी से मिलने के बहाने आ जाती है। तो वहीं रीवा बार बार ईशान से चिपक रही होती है और सभी को जला रही होती है, जहाँ सभी को ये सब कुछ देख के अच्छा नहीं लग रहा होता और वो गुस्से में अपना हाथ ही जला लेती है। तो वहीं ईशान सभी के हाथ को देख के घबरा जाता है, लेकिन रीवा की वजह से कुछ नहीं कह पाता है। जहाँ रीवा ईशान के दिल में सभी के लिए इतनी कंसर्न देख के शॉक्ड हो जाती है तो वहीं रीवा जाने से पहले सभी से पूछती है कि सभी, तुमने अभी तक डाइवोर्स पेपर्स दिए नहीं साइन करके, थोड़ा जल्दी कर दो ना। वो एक्चुअली तुम दोनों का केस, डाइवोर्स केस मेरे पापा हैंडल करने वाले हैं। कोर्ट में वेल शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहाँ रीवा की बातें सुन के सभी और ईशान दोनों काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं, क्योंकि वो दोनों नहीं चाहते हैं कि ये डाइवोर्स हो, क्योंकि वो दोनों दिल ही दिल में एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, एक दूसरे को चाहते हैं और नहीं चाहते हैं कि उनका रिश्ता ख़त्म हो। तो वही सभी गुस्से में ईशान की तरफ़ देखती है और कहती है कि आप चिंता मत कीजिए मैम, मैं जल्द से जल्द पेपर पर साइन करके आपको भिजवा दूँगी। वो एक्चुअली मैं उन पेपर्स को गलती से हॉस्पिटल में ही भूल आई थी और मैं ये बात अच्छे से जानती हूँ कि आप लोग कितने एक्साइटेड हो अपनी शादी के लिए। जहाँ ईशान सभी की बातें सुन के काफ़ी ज़्यादा हर्ट हो जाता है और उसकी आँखें भर आती हैं, लेकिन वो जवाब कुछ नहीं देता है और वहाँ से चुपचाप चला जाता है। तो वहीं दोस्तों, क्या सच में हो जाएगा ईशान और सभी का तलाक और हो जाएँगे वो दोनों एक दूसरे से दूर? ये जानने के लिए आप सब बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।